बिमार्यों का समाधान मोटा नाच जी हाँ नमस्कार बहुत स्वागत मैं रादिका चौदरी आप डेड़ी किसान देख रहे हैं देखें मोटा नाच मिलेट सियर 2023 हम आज इसी 2023 में खड़े हैं जिस मोटे नाच का नाम जिस मोटे नाच की बात पूरा हिंदुस्तान नहीं हिंदुस्तान से बाहर भी बोल बाला है होगा भी क्यों नहीं आज बिमारिया कितनी फेल गई हैं और इन बिमारियों का इलाज हमारा किसान भाई मोटा नाच उगा कर कर रहा है चलिए देर आए दुरुस्त आए लेकिन हमने मोटे नाच की जानकारी पाही ली है अब मोटा नाच आपको खाना है और सबसे जादा अपने जीवन में अपनाना है इसके उलेकर पूरे भारत में मोटे इनाच को मिलेक्ष जीर 2023 के नाम घुसित कर दिया गया है और मनाया जा रहा है इसकी जानकारी हमारे किसान भायों को कितनी है इसको जानने के लिए उत्तरप्रदेश डेडी किसान की टीम पहुँच गई है ता गाव में पहुच गई है और अईया का एक ऐसा गाव जिस गाव में जो के लिए ये जाना जाता है बाजरे के लिए ये जाना जाता है पूरा बीमारिया भारत में पनप रही बीमारियों को दूर करना है केवल भारत में नहीं भारत के आसपास रेने वाले देश जो है वो हमारे पडोसी है ख्याल रखना बनता है तो चलिए चर्चा को आगे बढ़ाते हैं और आप भी हमारे आज किसान भायों से मिलीगा कितनी जानकार है मिलेट्स मुटे हैं आज की चलिए हमारे साथ तो तो शेहरों से गाउं तक का सफर जो है यहां आखे खत्म हो जाता है और खत्म हमारे अट्टा गाउं में हो जाता है जो उत्रप्रदेश के और यह में हैं बहुत स्वागत एक बार जोरदार से तालिया बजा दीजी यह तालियों की गड़गडाट पूरे हिंदुस्तान में यह कहती है कि हम किसान है हम वो किसान है जो हम उगाते हैं वो आपके घरों तक पहुंचता है हम तो बहतर ही उगाते हैं पर कहीं न कहीं आप ही गलती कर देते हैं आपका खानपान बिगड़ चुका है इसलिए तो शहरों में बिमारे बढ़ गई हैं जब भी कोई बिमारी आती है तो आप गाउं की तरफ देखते हैं यह वही गाउं है जी हां तो चर्चा को आगे बढ़ाते हैं हमारे साथ देखे इस गाउं से अधिकारी भी हमारे बीच बैटे वह हैं किसान है और यह किसान मोटा अनाज लगाएं सबसे पहले में अधिकारियों से ही शुरुवात करूंगे कि भाई मिलेट्स है क्या और अगर मिलेट्स की जानकारी हमारे किसान चाहता है तो आप देते कैसे हैं क्या नाम है आपका नमस्कार अभी जो हम यहां पर आज मोटे अनाज के बारे में बात कर रहे हैं तो मैं पहले तो बताना चाहूंगे अपने और या डिस्टिक में यहां पर बाजरा और जादा होता है जो लोकल इस्थानिय उपलब्द जो हमारा मोटा अनाज है वो बाजरा जो है वो बहुत ही ज़्यादा पोशक तक से भरपूर होता है और इसका जो हम अगर ब्यापार के देश्टिक से बात करें तो हमारा जो भारत देश्टिक में प्रतम इस्थान रखता है यह बाजरा उत्पादन के लिए और जो बाजरा है वो हमारे लिए बहुत ही ज़्या अच्तर व्म्य जाता है। उससे भी बचाव करते हैं। यह बाजरा। ऑर जो हमारे शरीर को लाब दायक होता है। और ऐसी बहुत सी उर्जा प्रदान करता है और एक बात मैं बताना चाहूंगी कि जो बाजरा है उसको मतलब कैसे लंबे समय तक उसको प्रिजर्ब करके रखा जाए एक्टली होता क्या है कि जब हम नॉर्मल घरों में बाजरा का आटा बनाते हैं तो हमने डारेक्ट बाजरा लिया और उसको हमने पीस के आटा बना दिया लें खटा जल्दी हो जाता है वह कड़वा जाता है उसमें कड़वाट आ जाती है वह 15 दिन से जादा नहीं चलता है तो अगर हम बाजरा को ब्लांचिंग बिधी द्वारा बनाएं ब्लांचिंग बिधी मतलब कि जैसे बाजर हुए पानी में दो मिनट तक उसको डाल दें और उसको निकालके उसको धूब में बढ़िया सुखा लें और सुखाने के बाद फिर हम उसको आटा बनाएं और वो आटा हमारा कम से कम एक महिना से ज्यादा चलेगा उसमें कड़वाट नहीं आएगी और उसको आप लंबे स हमसारा बहुत हैं और वो हम लोग जो है जब खाएंगे तो कहते हैं और यह थिस कु तमाम चीजी जानते हैं किसान को अब है कॉन कौन सामोटा नाज होता है और क्या-क्या मतलब मोटे अनाज न में आता है और हमारे शरीर के लिए कैसे लापदायख होता यह अभी किसानों को बताया हुआ है । तो आप किसानों से इस उस बारे आपयों कानाम है ऐत्तर प्रदेश में कि थी बार्डी करना है उत्तर प्रदेश में बैसे तो यहां हो विद्ध आप मात्रा में होती है और मजहर बाइडा हो इसमय में पूर्बज थे वो इसी पर काम करते थे लेकिन बीच में दोर आया तो कुछ लोग बदल गए अब फिर दीरे हमारे एक्पियों के माद्यम से यादकारी लोग है इनके माद्यम से क्रिसिवाक के माद्यम से जानकारी देते हुए कि गवर्मेंट हमारी सरकार है जो तो वो चायती है का अपना जानकारी इसलिए पहुचा रहे है कि वो तो किसान खुद जागरूख है एक्चली में क्या है कि जैसे बाजरा की कि कीमत कुछ दिन पहले 700-800 रुपए बिक्ती थी मार्केट में आज वही बाजरा की कीमत 1902,022 से तक जा रही है अच्छा बाजरी की कीमत क्या है जानाज जानूगी और भी अधिकारियों से जानूगी लेकिन हमारे बीच किसान बाई है उनसे जान लेता है जें पिर जिया डिया हो ऑर बाड़ा दिए, लेकंछ में कुछ ग्या लगाती है। जो किया कहेंगी? जो मोटा एनाज पीछ में कम हुआ उसी का काइर है भीमारिया बढ़ना? कि उसकता है और अप भा Videos खारा लेसी लिस जुमोटा एनाज काने है यानि पहले जो आपने लगाया आपके पूर्वज जो भी थे उन्होंने लगाया लेकिन धीरे-धीरे कम हो गया अब आप क्या चाहते हैं कि बाजरा ज्यादा लगाना चाहिए क्योंकि बाजरा से कही तमाम चीजे बन रही है जिससे डिमांड बढ़ रही है हां हम लोग सोचते हैं ज्यादा से ज्यादा बाजरा लगाते भी हैं और लगाने की बढ़ाने की कोशिस करते हैं क्या भाव सही मिल रहा है वहां बहुत अच्छा मिला है पहले 500-700 रुपई मिलता था लेकिन अब दू अजार तक पौंच गिया है अच्छा एक सवाल और पू आज़ती है तो किसान भाई खुश है बहुत खुश है हमारे किसान चेलिया आप कुशने तुकित्रे खुश है जाल लेते हैं बैठिए बहुत दन्यवाद वह काम करते हैं वह और श्रा है कासी ए प्सक्ता हूद अरे करतेसे काम करते अगर काते मस्त देखे शेहर वालों को सुना दीजिए मतलब बाजला खाने से फिट रहते हैं हाँ हाँ जी तो 75 साल की बुजर्ग दादा जी का कहना है कि देखिया आप हमें देखतर ऐसा अंदाजा लगा सकते हैं कि 40-45 की उम्र होगी सच मानी ऐसा ही लग रहा है क् करते हैं कितने लग जाता है जबाजरी की जानकरी है ये बाजरा गॉजनत necklace ना खटटा हो जाना कड़वा हो जाना ज्यादा इसको काम नहीं लिया जाता था अजकल कितनी जानका भी बाजरा के रोटी बहुत बढ़िया होती है है हमारे पिता जी एक कहानी बताती थे एक अंग्रे जब सराया और वह राज में किसी वजए से रुख गया गाउं मैं पहुंच नहीं पाया अपने एड़क्वाटर पर तो किसान ने काया कि वाई यहीं रुख जाओ जो रूखा रूखा होगा हो खिलाएंगी तुमको तो उसने दूद उसके होता था दूद में वाजरा के रोटी मीज़ दी गोल डाला और उसको खिलाया और इतना खुद रूख बूला तो अरल कि हमें बूरी आउंखोली दियता देखा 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 रसाने वाले समय में और भी हो घाने बेकर थी बाटी बढ़िया यानि बदला Lalisa AM बदला अन्यवाद और गजने वाइं फने आने कारौ ऑर नुस्क дела कि यहाना मैं आपका राजी नमस्कहार नमस्तिकौशक करते हैं करते हैं यह कूंति वाज्राइं की एक ज्वाहार है यह सब गासरा ककर बनता है अभाजार है खाने होटार समय और दो चस्ट, ager तो फाइदा होगा किसानों को फाइदा होगा आपको फाइदा हुआ कि नहीं आपको बाबुजी पता है कि नहीं कि आपका वगाला बाजरा हिंदुस्तान से बाहर विदेशी लोग भी खा रहे हैं कि अभी दुका मात्रा में अधिक मात्र होगी पेदा बार में तुम बाहर भी जाएगा वाइब या तो आपने जो कहानी सुनाएं उसमें विदेशी ने बहुत पहले खा लिया और फिर से खाने को शुरू हो गया है फिर से आपका बाजरा विदेशी वे पहुंचने वाला है और भी वहारे किसान भाई हैं जी नमस्कार अजय खेती करते हैं करते हैं जी भाव के समिल रहा है इस वक्त तो बहुत ही अच्छा मिला है यह करपा है मोदी जी की कि हम सब किसान खुशे आले हैं भाव की बज़े से नहीं तो हम लोग गरीब तो थे ही इसी लिए तो आज मोधी की फ्रसंसा कर रहे हैं अच्छा भाव मिलना अच्छी उपज मिल लहीं है और सभी जो तकनीकी लोग हैं वो मेरी मदद कर रहें जो स्टाइन टेश्ट लोग जो हैं वो अत्यांत परिष्णम करके हम लोगों की मदद कर रहें अचा यह जो अधिकारी बैटे हैं हमारे बीच आपके खेतों में आते हैं जी सर आते हैं बराबर हम लोगों से संबंद बनाई रखते हैं उन्हीं के आधार से हमें ज्यादा पैदाबर मिल अचा मिलिट से चल रहा है मालून आपको 2023 मोटे अनाज के मान हो गया जी तो इसमें क्या बनता है मोटे अनाज से जानते हैं अब मोटे अनाज में तो अब तो जैसे बाजरा इसल्टा को कोई नहीं पूच्छता था आज बाजरा में हर लोग उसे पसंद करते हैं बैटिए बहुत अच्छी जानकरीदी है उन्नथी भाव और कही ना कहीं जागरुकत दोलों रही है क्रि Chain gekommen देख्षिन कुमार 1 जी राधिका के this सवाल है कि आपर मेरें हम अच्छा का में कर रही है अच्छा काम कर रही है अच्छा प्रेश्चा justify कम अच्छा मेल रहे हैं और न क्वेग्नुत मिल रों न भी मिलिग्ञे टांबरा समय समय पर कर सही बार में जाता है जानने के लिए और यह जानना भी कहीं न कहीं जरूरी हो जाता है ऐसे गाव में पहुंचना जा कोई नहीं पहुंचता हो बहुत दूर दराज की गाव है जा किसान कितना जागरूख है किस तरह से सरकारी आंखड़ा जो हमारा है काम कर रहा है तमाम जो सरकारी यहाँ पर अधिकारी है किस तरह किसानों के बीच पहुंच रहा है तमाम जनकाली टीवी के माध्यम से आप तक पहुचा रहा है कि धीरे धीरे देश की तरक्की हो रही है वो तरक्की किसानों की खुशाली के जरीए आप तक पहुच रही है अब वक्त होगे एक छोटे से ब्रेक अब रेक के बाद हाजर होता है आप कहीं मत जाईए अब बाद कर रहा है अब जब इस पच्ची किसानों का समूब बनाके पंजी करण कर वाले फिर सरकारी ट्रेनिंग भी मिलेगी और मुफ्त जैविक बीज खाद भी फिर PGS Organic की सरकारी महर के साथ तेरी उपच आकर्शक पैक में पहुचेगी बड़े बाजार तक अच्छा? हाँ, अरे भाई, कहाँ चल दिया? सबको साथ लाने, आमदनी बढ़ाने तो किसान भाई, समझ गए ना? साथ मिलकर Organic खेती कीजिए अपनी परंपरा को आगे बढ़ाईए, ज्यादा मुनाफ़ा कमाईए माटी से प्रेम की परंपरा है परंपरागत खेती ये क्या हो रहा है? काश्वी? इतने कम माक्स? काश्वी, बेटा पढ़ा करो पढ़ोगी नहीं, तो आगे कैसे बढ़ोगी? मामा, मैं भी तो आपसे यही कहना चाहती हूँ पढ़ा करो आप ढ़ोगी नहीं, तो आगे कैसे बढ़ोगे? मतलब? वो देखो सिर्फ बैकपर खेती कर आपके लिए शुद्ध फसल उब जा रहा है अब समझे मामा, अगर मैं प्यार और्गानिक फूद नहीं खाऊंगी, तो अच्छे माम सासे लाँगी अच्छा बच्यों जैविक खेती की इस मोहिम को आगे बढ़ाईए, शुद्ध और्गानिक अपनाईए प्रेक के बाद बहुत स्वागत चर्चा को आगे बढ़ाते हैं, और किसान भाईओं से जानते हैं, मिलेट सियर 2023 की कितनी जानकारी रखते हैं, 2023 में चल रहे हैं, जनवरी से फरवरी और मार्च में आगे हैं, आते आते हमें खत्म होते वे इस एर में तमाम किसान भाईओं तक मोटे अनाज की जानकारी पहुंचानी है, जे, नमस्कार, क्या नाम है आपका? शंतोष कुमार्दुवे हमारी खेती में जो है, बाजरा उटा चुकए ए टर्ले पहले अब होर गे हूं है, मक्का बुने जा रहे हैं जै सब seaware लगाना चाहिए उसमें प्रोफिय पहले इतनी प्रोफिय है नहीं थी उसके मे Els औरου आनाज के भी वह इगद चीज़ है वहाव इगagem और सलंतौजी फेटी बाड़ी वह संथोजी घोटी नहीं तक पॉर्च रहे हैं कौन सी योजना है जिसका फाइदा आपको मिल रहा है यानि जो भी योजना है वो आप तक पहुंच रही है और अगर कोई जानकरी आपको चाहिए तो आप कहां जाता है योजना कोई नजानकरी मिल रही है Woman ऐट है अज आपकी खेत आए हम और देक रहे हैं आपने तो मोटा अगा रहा रखा है तो ये मोटा अनाज जानकारी होने के बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया है या पहले से लगा है? तो ये मोटा अनाज पहले हैं जो का खीत आपको निरिक्षन कराया आपके सामने बाजरा की खेती करवाती है और बाजरा बिसेश बल लेती हैं तो आप भी चाहते हैं कि मोटा अनाज हर घर तक पहुंचेंगे शेरों तक और शेरों में ये जो अपने रिस्तेदार हैं सब को क रखा है कि ऐसा अनाज बना के भी जेंगे उसमें बेजर बाजरा और सारे अनाज मिला के और उसकी किट बना के अपने सेर में जूर इस्तेदार रहते हैं उनको बेजने को पहले से मूला है मोदी जी ने थोड़ा जगाया किसानों को तो हम लोग समझ में आया हम लोग तो है नेरुग में ला रहे हैं दो हुषे है interfer इसे टारे बारे बैठी आपने आपने खेटों के बारे में बताया और किस तरह से सरकार कारी है वह भी आपने समझा जी दो करते है हाँ जी खेत करते हैं अजय कहते हैं कि बाच्टरा अजे लगा ओ़िए लगए अगे तो जीडी किसान देखते हैं आप टीवी चैनल आप देखते हैं उसके माधियम से मिलती है जनकरी ठीक है बेठिए बहुत जनिवाद जी क्या नाम है अपका जी रात का जी रमेश संत्रपाथी नाम है मेरा तो खेती दो हम लोग काफी समय सकर रहे हैं क्रेशी विबाग के अधका कर रहे हैं तो इससे हम लोगों की आमदनी भी बढ़ रही है और आधरणी परदान मंत्री जी के जो लक्ष है उस लक्ष को पूरा करने के लिए हम किसान भाई उनके साथ में चलकर इस देश को आगे बढ़ाने का कार कर रहे हैं बहुत अच्छी जैनकरी तो चलिए और भी किसानों से जान लेते हैं किसानों का अंखडा बड़ा है लेकिन हर किसान से सुनना भी चाहते हैं अब जो के समय से दो फसरें लेते थे बड़ा मुझी से लेकिन जैसे ही आगे आगे हमें तीपारी जी के माद्याम से और अनन्दकारीओं के माद्याम से पता चल यह में हम तीन फसल भी ले सकते हैं और इस से अच्छा पैदा भी कर सकते हैं तो बाजिरा से ननूल लिए कि पहले से भिंखर्त थेचाराे लिए उल्कार लगाने लिए से फाइदे हो रहे हैं इसलिए सरकार का भी रहा है और हम उनके साहथ हैं सपनापूरा कर रहे हैं वोदी जी और योगी जी दोणों लोगों के साहथ हैं अच्छा गर रहे हैं बिलकुल कर रहे हैं यौजनवाब तो पोंच रही है विख्षित होंगे और यह खुसाल होंगे तो मैरा देश खुसाल होगा मेडम जी क्या बात है बढ़ा आपका जो सुनकर समझ में आ रहा है यह कहीं न कहीं समझदारी जागरुकता हमारे अधिकारियों द्वारा किसानों तक पहुंच रही है वरना कहां यह पहले चीजें हुआ करती थी अधिकारी और भी हमारे साथ बैटे वह हैं ज जी जी तो रिपोर्ट बढ़ी अच्छी है अगर माक्स देने का मुझे अगर दिया जाए तो मैं हंड्रोइड में से अंड्रोइड दूंगी क्योंकि किसान यहां पर जागरुक है लेकिन जागरुकता किसाथ एक सवाल पूछूंगी नहीं योजनाई आती है किसान डिजि जिसे मालिय कुछ चाहिए जिसे अभी हमाया स्टॉबरी चल रही है तो हम किसान को वहां विजिट पर आते हैं कि दिखाते हैं उनको देखे कि यह किसान भाई कर रहे हैं तो आप भी कर सकते हैं तो अब आपने देखा हुए कि पीछे क्रॉप्स लगी हुई है तो हम लोग कर रहे हैं तो फिर उनको हमें जनकरी मिलती है पूरा हिंदुस्तान देख रहा है और यह सुनेगा कि हमारे कौन से अधिकारी है जो इतना अच्छा काम कर रहे है तो तारीत के लिए वो तालिया घर बैठे बजा दे इसलिए पूरा नाम बता दीजिए मेरे नाम आंकुर ज आज ही के लिए तालिया हो जानी चाहिए और बहुत धन्यवाद आप सब का धन्यवाद शुक्रिया इसलिए कि हमारा किसान जागरुख होकर समझदार होकर खेती कर रहा है और कई ना कई हमारा यहां पर आकर यह सपना पूरा हो जाता है कि हमारा किसान तारी उस चीज की कर मुझा रहा है जो वाकई में हुआ है और यह कहा है कि जो नहीं समझ पार है उनके आँखों पर कोई ना कोई पर दा जरूर होगा और देखिए हमारे खेतों में काम हुआ है मारी आमदरी बड़ी है और हम समझ रहे मुझा अब मिलट कोकि राइम हुआ तीन महीरे हुए होंग लेकिन अगर ये कारिक्रम टीवी के माध्यम से छूट जाए तो यूटूब के जरी भी आप देख सकते हैं नमस्कार